नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Tech U Help में। दोस्तों, आज की इस video में हम बात करने वाले हैं कि meesho app में अपने bank account ko kaise jode। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी मीशो एप्लीकेशन में अपने bank account ko link करना चाहते हैं, लेकिन दोस्तों आपको नहीं पता है कि किस तरह से जो है मीशो एप्लीकेशन में bank account ko link किया जाता है, तो आज की इस video में मैं आपके लिए जो है सारी जानकारी देने वाला हूँ कि किस तरह से आप जो है अपने bank account को अपने मीशो एप्लीकेशन में जोड़ सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप भी जानना चाहते हो तो इस video को शुरू से एंड तक देखेगा। और दोस्तों अगर चैनल पर पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जो साथ में घंटी वाला बटन है उसको भी प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों हम आपके लिए रोजाना इसी तरह की काम के और इंटरेस्टिंग वीडियो लाते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम गंवाए video को शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जो है आपको सबसे पहले अपने मीशो एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर जैसे ही आप दोस्तों अपने मीशो एप्लीकेशन को ओपन करते हो तो आपके सामने यहाँ पर ये इस प्रकार से होम पेज ओपन हो जाता है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको अपना bank account जोड़ने के लिए क्या करना है, यहाँ पे आपको नीचे कई सारे ऑप्शंस मिलते हैं। जैसे कि पहला ऑप्शन आपको यहाँ मिलता है होम का, कैटेगरी का, ऑर्डर का, कम्युनिटी का, अकाउंट का। तो सिंपली आपको यहाँ पर अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर जो है आपका नाम देखने को मिल जाएगा। उसके नीचे आपको यहाँ पर कॉल अस एट ये कस्टमर केयर का नंबर है। इससे आप जो भी अगर आपको प्रॉब्लम आती है तो आप यहाँ पर इस कॉन्टैक्ट से बात करके जो है अपनी समस्या का समाधान भी कर सकते हैं। यहाँ पे आपको दूसरा नंबर मिल जाता है, ऑप्शन मिल जाता है माई बैंक डिटेल का। तो आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। तो जैसे ही दोस्तों आप इस पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर दोस्तों आपके सामने जो है कुछ इस प्रकार से ये ओपन हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे आपको ध्यान दीजिए, मैं आपको जो है एक एक चीज़ बहुत अच्छे से बताता हूँ कि किस तरह से आपको जो है यहाँ पर बैंक ऐड करनी है। चलिए मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ लोगों की यहाँ पर क्या प्रॉब्लम आती है, क्यों उनकी जो है bank account यहाँ पर लिंक नहीं हो पाता है। दोस्तों यहाँ पर जो है आप क्या करते हो, जैसे आप अपना यहाँ पर अकाउंट नंबर डाल देते हो, कन्फर्म अकाउंट नंबर डाल देते हो, अकाउंट होल्डर नेम भी डाल देते हो और यहाँ पर आईपीसी कोड डालते हो। उसके बाद में आप सबमिट पर क्लिक करते हो, फिर भी आपका जो है यहाँ पर बैंक ऐड नहीं होता है। क्यों नहीं होता है, चलिए मैं आपको बता दूँ। यहाँ पर ऊपर लिखा है ऐड पासबुक चेक फोटो। तो यहाँ पर दोस्तों आपको जो है अपने पासबुक का फोटो या आपको जो है चेकबुक का फोटो यहाँ पर अपलोड करना होता है, तभी आपकी जो है यहाँ पर बैंक लिंक हो पाती है। तो चलिए यहाँ पर दोस्तों मैं जो है अपना अकाउंट नंबर यहाँ पर डाल देता हूँ। इतना करने के बाद में आपको अपडेटिंग डिटेल पे क्लिक कर देना है। तो देख सकते हैं यहाँ पर दोस्तों मेरा बैंक वेरिफिकेशन सक्सेस हो चुका है, मतलब कि मेरा यहाँ पर जो bank account है वो यहाँ पर लिंक हो गया है। तो दोस्तों इस तरह से आप जो है यहाँ पर अपने मीशो एप्लीकेशन में अपना अकाउंट लिंक कर पाएंगे। दोस्तों यहाँ पे आप लिंक करने से क्या होता है, जैसे कि आप दोस्तों जो भी आप इससे अर्निंग करते हो, मतलब कि जैसे कि आप जो है जो भी आप इस पर कमीशन कमाते हो वो आपके जो है सीधे bank account में चला जाता है। तो दोस्तों इस तरह से आप जो है अपने मीशो एप्लीकेशन में अपने bank account ko link कर सकते हैं। I hope कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों को वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें और हाँ हमें कमेंट जरूर बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। धन्यवाद।